अहंकार की मुठी बांदी है या समर्पण की अंजुली बनाई है तुमने इस ग्यान को ग्रहन कर पाओगे ये संसार क्या है पार्थ मानव, दानव, पशू, पक्षी, जन्तु, कीटक, मत्स, व्रिक्ष ये सब केसे बनते हैं किन पधार्थों से इनका जन्म होता है कैसे चलते हैं, कैसे जीते हैं मृत्यू कैसे होती है इनकी और मृत्यू के पश्चात क्या होता है कि इस रहस्य का विचार करो कि अनुष्य की देह मिट्टी से बनी है मादर जल उसमें रख तादी बनकर परवाख करता है अगनी देह को दापमान देती है और देह में प्रिक्थ स्थानों में आकाश प्रकट होता है अठाथ धर्पी वायू जल अगनी और आकाश इन पंच महाभूतों से ही शरीर का निर्मान हुए